Hello friends, I am dr kamla Upadhyay. आप सभी का tension gone notes चैनल में स्वागत है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ शेयर करें और हमारी नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। फ्रेंड्स, आज का जो लेक्चर है ये aquarium plants पे बेस्ड है। इस लेक्चर में हम जो Most Popular aquarium plants हैं उनके बारे में जानेंगे और उनकी थोड़ी सी पहचान और उनका कैसा नेचर है उसके बारे में जानेंगे, और साथ ही aquarium plants को हम किस तरह से उनको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करें उसके बारे में, उनके Manuring के बारे में बातें करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
सो फ्रेंड्स, अगर हम aquarium plants की बात करते हैं तो aquarium plants का जो फ्रेश वाटर एक्वेरियम में है उसमें बहुत ज़्यादा इनका यूज़ किया जाता है, क्योंकि ये एक्वेरियम को एक नेचुरल लुक प्रोवाइड करते हैं, उसकी खूबसूरती को बढ़ाते हैं। साथ ही ये उसमें जो डिज़ोल्व ऑक्सीजन है उसकी मात्रा को भी बनाए रखते हैं, और अगर उसमें टॉक्सिक एजेंट जैसे अमोनिया है जो कि उसमें रहने वाले एनिमल्स ने अगर रिलीज़ किया है तो उसको भी एब्जॉर्ब करके एक तरह से एक्वेरियम को, अ, के पानी को साफ बनाए रखते हैं, ठीक है। और साथ ही जो उसमें रहने वाली जो छोटी फिशेज हैं और साथ ही इन्वर्टिब्रेट्स हैं उनको रहने के लिए एक शेल्टर प्रोवाइड करते हैं, यानी कि जगह प्रोवाइड करते हैं। और अगर उनमें से कोई एनिमल अगर शाकाहारी है तो उसको खाने के लिए प्लांट्स भी यानी कि अपने, अ, जो पत्ते हैं वो प्रोवाइड करते हैं, जिससे कि वो अपना फूड इन पौधों से ले सकें। तो इस तरह से aquarium plants के बहुत ही ज़्यादा यूज़ है एक्वेरियम के अंदर। अगर अब हम aquarium plants की बात करते हैं कि ये किस किस तरह के हो सकते हैं, सो फ्रेंड जो aquarium plants हैं ये, अ, तीन तरह के हो सकते हैं। या तो ये जल में डूबे हुए हो सकते हैं, ठीक है, एक वैरायटी इनकी ये है। एक है जिसमें कि ये पानी के अंदर ही जड़ के साथ में लगती हैं, और कुछ ऐसी हैं जो ऊपर मार्जिन में यानी कि सरफेस में आधा डूबे हुए रहते हैं पानी के अंदर और आधा पानी से बाहर निकले हुए रहते हैं। तो इस तरह से जो aquarium plant है आप तीन तरह से आप इनको यूज कर सकते हैं, ठीक है, अलग-अलग कैटेगरी में। और इसके पहले मैंने आप लोगों को जो, उम, construction and management of, uh, aquarium है उसके बारे में मैंने आपको डिटेल में उसमें आपको बताया है कि इन प्लांट्स को एक्वेरियम के अंदर कैसे लगाया जाता है। तो आज के लेक्चर में सिर्फ मैं इन प्लांट्स के बारे में थोड़ी सी डिटेल में बताऊंगी कि कौन-कौन से वो पौधे हैं, ये किस तरह के दिखाई देते हैं और इनको, इनका क्या यूज़ है। तो आज के लेक्चर में इतना मैं बताऊंगी। और अगर आपको डिटेल में, अ, इन के बारे में जानना है कि इन्हें कैसे लगाएंगे और एक्वेरियम कैसे बनाएंगे, तो आप जो आई बटन है उसमें आप इस लेक्चर को, अ, जाके देख सकते हैं।
सो, मैं आपको बता रही थी कि जो aquarium plants हैं वो तीन तरह के हो सकते हैं। एक तो पानी में जो जड़ के साथ में लगते हैं, दूसरा पानी में जिन जो बीच में पानी में डूबे हुए रहते हैं और उनके नोट से जड़ें निकल आती हैं, तीसरा जो ऊपर सरफेस में तैरते हुए रहते हैं, यानी कि आधे बाहर आधे अंदर रहते हैं। ठीक है, तो इस तरह का आपने जैसे पॉन्ड्स में आपने देखा होगा ऊपर एक हरी सी एक लेयर सी बनी हुई रहती है, छोटे जो फ्लोटिंग प्लांट्स हैं उसमें तरह की जो लेयर बनी रहती है, आप उसे समझिए कि वो सरफेस वाले जो प्लांट्स हैं वो हैं। ठीक है, तो इस तरह से हम इसकी तीन कैटेगरी बना सकते हैं, रूटेड प्लांट्स, कटिंग्स और तीसरा फ्लोटिंग प्लांट्स। तो रूटेड प्लांट्स में मेनली जो एक्वेरियम में यूज़ किया जाता है, जैसे वेलिसनेरिया है, सेजिटेरिया है, इनको यूज़ किया जाता है। ये एक्वेरियम में आप जब भी लगाएंगे तो आपको इनको रूट के साथ में लगाना होगा। इसके अलावा जब हम कटिंग्स की, की बात करते हैं, कटिंग्स में यानी कि वो जलीय पौधे जिनकी अगर आपने कटिंग भी आप अगर पानी में लगा देते हैं, पानी में छोड़ देते हैं, तो उसके नोट से फिर नीचे से इसमें जड़ें निकल आती हैं। तो इस तरह से कटिंग से एक पूरा पूरा प्लांट इसमें बन सकता है। तो इस तरह के जो कटिंग्स वाले पौधे हैं, जैसे फैनवर्ट है जिसको कैबोम्बा भी कहा जाता है, और ये बहुत ही ज़्यादा जो पॉन्ड्स हैं वहाँ पे भी ये मिलता है, तो वहाँ से भी आप इनको कलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा जो हाइग्रोफिला है और मायरियोफाइलम है, सिरेटोफाइलम है, लिम्नोफा-, लिम्नोफिला है, ये सभी पौधे जो हैं ये कटिंग्स की हेल्प से आप अपने जो आपका एक्वेरियम है उसमें लगा सकते हैं। इसके अलावा फ्लोटिंग प्लांट्स में लैमना, रिक्सिया और साल्विनिया, ये तीन ऐसे फ्लोटिंग प्लांट्स हैं जो बहुतायत में एक्वेरियम में लगाए जाते हैं और इनकी वजह से जो एक्वेरियम है वो बहुत ही खूबसूरत दिखाई देता है। तो चलिए इनके बारे में थोड़ा सा डिटेल में हम अगले सेगमेंट में जानेंगे। सो फ्रेंड, जो पहला जो रूटेड प्लांट है वेलिसनेरिया, ये वेलिसनेरिया आपको किसी भी फिश स्टोर में आपको बहुत ही आसानी से ये मिल जाएगा। और इसको अगर आप एक्वेरियम में सिर्फ इसी प्लांट को भी अकेले लगाते हैं तो इस अगर आपने सपोज कुछ ही आपने इसके पौधे लगाए हुए, क्योंकि ये जड़ के साथ में आपको अपने जो एक्वेरियम है उसमें लगाना होगा, तो उससे क्या होगा, कुछ टाइम बाद ही अपने आप से पूरा ये एक्वेरियम में फैल जाता है, यानी कि इसकी पॉपुलेशन जंगल की तरह उसमें फैल जाती है। तो उसके बाद जो एक्वेरियम का लुक है वो बहुत ही सुंदर दिखाई देता है और उसमें जब फिशेस मूव करती हैं तो बहुत सुंदर दिखाई देता है इस तरह का एक्वेरियम। और जो ये प्लांट है ये बहुत ही ज़्यादा इजीली अवेलेबल है, बट ये लगेगा तो हमेशा जड़ के साथ में, आपको इस बात का ध्यान रखना है। इस प्लांट की खासियत ये है कि ये अगर उसमें नाइट्रेट है बहुत ज़्यादा पानी के अंदर तो उसको बहुत जल्दी इसको एब्जॉर्ब कर लेता है और इसकी जो पॉपुलेशन है बहुत जल्दी इसकी बढ़ जाती है। और साथ ही इसको अगर आपने कभी रिमूव करना है अपने एक्वेरियम से तो इसको आसानी से आप खींच के आप इसको बाहर निकाल सकते हैं अपने अपने एक्वेरियम से। तो इस तरह से जो ये प्लांट है ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है और आसानी से मिलने वाला पौधा है जिसको आप अपनी एक्वेरियम की खूबसूरती बढ़ाने के लिए उसमें लगा सकते हैं।
नेक्स्ट जो रूटेड प्लांट है एक्वेरियम प्लांट वो है सेजिटेरिया। फ्रेंड्स, जो सेजिटेरिया प्लांट है ये हार्डी प्लांट है, यानी कि थोड़ी सी सख्त प्लांट है और इसको फिशेस नुकसान नहीं पहुंचा सकती हैं। ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर, आसानी से ग्रो करने वाला और बहुत ही सुंदर प्लांट होता है। और अगर हम इसके कलर की बात करते हैं तो कलर में ये हरे रंग का ही होता है। इसमें हरे रंग में ही इसकी थोड़ी सी वैरायटी हो सकती है कि ये लाइट ग्रीन कलर हो सकता है या डार्क ग्रीन कलर हो सकता है। और इसका ये कलर डिपेंड करता है, जैसे अगर डार्क ग्रीन है तो उसके लिए हो सकता है कि वो ज़्यादा उसको न्यूट्रिशन मिल रहा हो तब उसका कलर ग्रीन हो, और या लाइट ग्रीन है तो उसमें ये हो सकता है कि वो बहुत ज़्यादा लाइट के अंदर वो ग्रो कर रहा हो, इस वजह से उसका कलर लाइट हो, या फिर स्लाइटली येलो भी हो सकता है। तो येलो में भी ये साइन है इसका कि ये धीरे धीरे प्लांट डाई कर रहा है, ठीक है, यानी कि मर रहा है। अगर इसको उसके लिए जिम्मेदार हो सकती हैं जैसे कि पानी में न्यूट्रिएंट की कमी का होना एक्वेरियम में, और साथ ही बहुत ज़्यादा अगर इसको लाइट मिल रही हो तब भी ये पौधा धीरे धीरे मरने लगता है। तो ये बहुत ज़्यादा लाइट में उगने वाला या लाइट को पसंद करने वाला पौधा नहीं है। और अगर हमने जैसे इसको ग्रो किया है तो अगर ये ये इसकी जो मरने की जो पहचान है वो ये है कि अगर इसके ऊपर टिप से अगर ये धीरे धीरे येलो होने लगे तो आप समझ जाइए कि कुछ गड़बड़ है आपके जो एक्वेरियम है। हो सकता है कि उसमें न्यूट्रिशन की कमी हो या फिर उसमें लाइट बहुत ज़्यादा उसको मिल रही हो, तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना होगा। और अगर हम इसके उगने की बात करते हैं तो अगर जैसे आपने एक प्लांट लगाया इस एक्वेरियम के अंदर तो ये अपने आप से फैलने वाला प्लांट है, तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, ये अपने आप से ये और भी आ, आगे ये ग्रो कर जाएगा। और जब इसके जो बेबी प्लांट इसके साथ में ग्रो करते हैं तो जैसा कि यहाँ पे एक दूसरा फिगर आपको दिखाया गया है, उसमें आप देखेंगे कि जो छोटे पौधे हैं, पेरेंट प्लांट जो है वो काफ़ी लंबा आपको दिखाई दे रहा है और उसमें फ्लावरिंग भी दिखाई दे रही है, और उसके साथ ही एक स्ट्रिंग नीचे जड़ की साइड से एक पतली सी स्ट्रिंग सी बन जाती है, उसी से इसके जो बेबी प्लांट्स हैं वो जुड़े रहते हैं। तो अगर आपने इस प्लांट को दूसरी जगह भी लगाना है तो आप इस स्ट्रिंग को बीच में से ब्रेक करके उस पौधे को अलग कर सकते हैं और उसको कहीं और भी आप उसे लगा सकते हैं। अब अगर हम इसकी ग्रोथ हैबिट की बात करते हैं तो जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि जो इसकी ग्रोथ है वो बहुत ही अच्छी है और बहुत ही फास्ट ये ग्रो करने वाला पौधा है। और अगर आप उसमें अपने टैंक में कार्बन डाइऑक्साइड अगर इंजेक्ट करते हैं तो उसमें बहुत ही जल्दी ये ग्रो करने वाला पौधा है। और अगर हम aquarium plants सॉरी एक्वेरियम के लिए अगर हम बात करें तो उसमें जो सेजिटेरिया की जो चौड़े लीफ वाले जो पौधे होते हैं वो ज़्यादा बेटर होते हैं अगर आप एक्वेरियम में इसे लगा रहे हैं।
इस पौधे की एक और खासियत है कि ये फ्लावरिंग प्लांट है। तो आप देख, आप देखिए यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है जैसे फिगर में कि इसमें से जो इसका अडल्ट या पेरेंट इसमें जो प्लांट है उसमें से आपको इसमें फ्लावर्स भी निकले हुए दिखाई दे रहे हैं, जो ऊपर सरफेस की ओर को ये तैरते रहते हैं। तो इस पौधे की ये ज़्यादा यही सब इसकी खास बात है। और अगर आपने इस पौधे को अच्छे से ग्रो करना है तो इसके लिए आपको ध्यान में रखना है कि ये पौधा बहुत ज़्यादा लाइट को पसंद करने वाला पौधा नहीं है। आप इसको मीडियम लाइट में अगर आप इसे ग्रो करेंगे तो ये बहुत ही अच्छा ग्रो करता है। तो इसको थोड़ा कम ही लाइट इसको दी जाती है। तो ये सेजिटेरिया की खास बात है। फैनवर्ट एक और बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर aquarium plants है, जिसे कॉमनली इसको ग्रीन कैबोम्बा प्लांट भी कहा जाता है या कहीं पे इसको कैरोनीला फैनवर्ट भी कहा जाता है या ब्राज़ीलियन फैनवर्ट भी कहा जाता है या सिंपली इसको फैनवर्ट कहते हैं या कई बार इसको वाटर लिली के नाम से भी ये जाना जाता है। और ये पानी में रहने वाला ये पौधा है और कई बार ये जो पौधा है इसकी जो लीव्स हैं कई बार ऊपर तैरती हुई भी आपको दिखाई देती हैं, पानी के अंदर भी रहती हैं। तो एक तरह से इसमें दो तरह की लीव्स इसमें मिलती हैं, सबमर्ज्ड और फ्लोटिंग लीव्स, ठीक है। और इसकी जो रूट्स हैं वो पानी के अंदर तैरती रहती हैं और ये आसानी से अगर आप इसको खुद से अगर आप इसको कलेक्ट करना चाहें तो आप इसको आसानी से इस पॉन्ड से, लेक से या फिर स्ट्रीम से आप इसको आसानी से कलेक्ट कर सकते हैं। और ये एक फ्लावरिंग प्लांट है, इसके जो फ्लावर्स हैं या पिंकिश या फिर रेडिश या वाइटिश या फिर पर्पल कलर के इसके फ्लावर होते हैं और बहुत ही छोटे-छोटे से बहुत सुंदर से इसके फ्लावर होते हैं। और जब इसे हम लगाते हैं तो जैसा कि मैंने कहा कि ये भी कटिंग प्लांट है, यानी कि आप इसकी कटिंग से आप इसको आसानी से ग्रो कर सकते हैं और फास्टेस्ट ग्रोइंग है। तो आपने एक कटिंग जैसे लगाते हैं तो बहुत ही जल्दी इसकी बहुत सारी और भी इसकी स्टेम्स निकल आती हैं। इसके अगर हम नाम की बात करें, जैसा इसका नाम है फैनवर्ट, तो इसका जैसे मैंने नीचे एक फिगर आपको दिखाया हुआ है, यहाँ पे लिखा है fan shaped structures of leaf under water, यानी कि पानी के अंदर इसकी जो लीव्स हैं वो थोड़ी सी नैरो लीव्स इसकी आपको दिखाई दे रही हैं, ब्रांच्ड हैं। तो ये पानी के अंदर फैलते हुए ये एक फैन की तरह का स्ट्रक्चर बना लेती हैं, जिस वजह से इसका नाम दिया गया है फैनवर्ट। और जो इसकी जो ब्रांचेस हैं वो हमेशा इसके जो स्टेम है वहाँ से ब्रांच निकली रहती है, काफ़ी लंबी लंबी इसकी ब्रांचेस निकली रहती हैं और लीव्स आपको इसकी बंचेस में दिखाई देंगी, ठीक है। तो इस तरह की ये रहती हैं और इसकी जो रूट्स हैं वो बिल्कुल स्लेंडर होती हैं, जैसा कि इधर आप लोगों को दिखाया गया है।
सो फ्रेंड, जो फैनवर्ट aquarium plants है इसको आप आसानी से इसको मैनेज कर सकते हैं। आसानी से जब भी आपको अपना अगर एक्वेरियम अगर आपको क्लीन करना है तो आप इसको आसानी से बाहर निकाल के अपने एक्वेरियम को आसानी से क्लीन कर सकते हैं। और इस तरह से ये बहुत ही इजीली ऑपरेट होने वाला ये प्लांट है और इजीली अवेलेबल है। नेक्स्ट जो फास्टेस्ट ग्रोइंग और पॉपुलर aquarium plants है उसे कहते हैं हाइग्रोफिला पॉलिस्पर्मा और इसे कॉमनली ड्वार्फ हाइग्रोफिला भी कहते हैं या फिर इसे इंडियन वाटर वीड के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने कहा कि ये बहुत ही जल्दी ग्रो करने वाला वाटर वीड है, ठीक है। जैसा नाम से ही पता चल रहा है वीड है, यानी कि अगर वीड है तो बहुत ही ज़्यादा जल्दी ग्रो करेगी। और इसके लिए जो बहुत अच्छी कंडीशन है पानी में ग्रो करने के लिए, वैसे कोई अच्छी कंडीशन नहीं है, ठीक है, क्योंकि वाटर वीड है तो हर तरह की कंडीशन में ये ग्रो कर जाता है। और अगर जहाँ पे इसको बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन मिलेगा तो ऑब्वियस है वहाँ तो और भी अच्छा ग्रो करेगा। और बाकी के प्लांट्स के बारे में जैसे आपने देखा कि उनको बहुत ज़्यादा लाइट या फिर एक पर्टिकुलर लाइट की ज़रूरत होती है जहाँ पे कि वो ग्रो करते हैं। लेकिन इस प्लांट के साथ में ये है कि अगर आप इसको लो लाइट में भी अगर या फिर लो न्यूट्रिएंट में भी अगर आप इसको ग्रो करते हैं तो उस टाइम पे इसका कलर बहुत ही अच्छा सा ग्रीन रहता है। और अगर आप इसको हाई लाइट के साथ में अगर इसको ग्रो करते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा ड्यूरेशन तक अगर आप इसको लाइट प्रोवाइड करते हैं तो उस दौरान इसके जो लीव्स हैं थोड़ी सी उनका कलर चेंज हो जाता है, लेकिन ये ग्रो करेगा, ये नहीं कि ये मर जाएगा, ठीक है। तो इसका जो मेंटेनेंस है बहुत ही लो है, यानी कि आपको अगर इसको मेंटेन करना है इस प्लांट को तो आपको बहुत ज़्यादा इसमें मेहनत या फिर बहुत ज़्यादा आपको एक्सपेंसिव नहीं पड़ेगा, आसानी से आप इसको अपने एक्वेरियम में ग्रो कर सकते हैं। और जहाँ तक इसको टेम्परेचर की बात करें कि एक्वेरियम में कितना टेम्परेचर होना चाहिए जिस पे कि ये ग्रो करता है, तो लगभग 70 से 82 डिग्रीज फ़ारेनहाइट पे ये जो है ग्रो कर जाता है। और इसका जो पीएच है वाटर का लगभग फाइव, फाइव पॉइंट फाइव से लेके 8.0 तक मेंटेन होना चाहिए, उसमें ये बहुत अच्छा ग्रो करता है। मायरियोफाइलम पिनेटम ये एक कटिंग प्लांट है जो कि एक्वेरियम में आसानी से लग जाता है। फ्रेंड्स, ये प्लांट बहुत ही ज़्यादा डेलिकेट होता है और ये एक ग्रीन प्लांट है। और मोस्टली अगर आप इसे खुद से कलेक्ट करना चाहते हो तो आप इसको लेक से, स्ट्रीम से या पॉन्ड से भी आप इसको कलेक्ट कर सकते हैं। और जो इसकी लीव्स हैं वो बहुत ही अच्छी ग्रीन होती हैं, बहुत फाइन होती हैं और बहुत ही ज़्यादा बारीक होती हैं। और जैसा कि मैंने बताया कि बहुत ही ज़्यादा डेलिकेट प्लांट है, तो जब इसे अपने एक्वेरियम में आप ऑपरेट करते हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा केयर के साथ में इसको हैंडल करना होता है, अदरवाइज़ इसके जो लीव्स हैं वो टूट जाते हैं। और इसी तरह से अगर आपने उसमें कोई एग्रेसिव अगर आपने फ़िश डाली है अपने एक्वेरियम में तो वो इस पौधे को नुकसान पहुंचा सकती है। और इसे ग्रो करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा लाइट की ज़रूरत नहीं है, मॉडरेट लाइट में ये ग्रो हो जाता है। और साथ ही न्यूट्रिएंट्स भी, वैसे तो सभी प्लांट्स को न्यूट्रिएंट और सी ओ टू सिस्टम की आवश्यकता होती है और ये सब चीज़ें अगर इन प्लांट्स को प्रॉपरली मिलती हैं aquarium plants को, ये आसानी से बहुत अच्छा ग्रो कर जाते हैं। और Reproduction के लिए जैसे मैंने कहा कि ये आप अगर दूसरी जगह इसको शिफ्ट करना चाहते हैं तो आप इसके कटिंग के थ्रू भी आप इसको लगा सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा आसानी से लगने वाला पौधा है। और कटिंग्स लग, लगाने के बाद इसमें क्या होता है कि कुछ टाइम बाद इसमें फिर बहुत सारी रूट्स भी निकलनी शुरू हो जाती हैं ऊपर से, तो रूट्स देखने में थोड़ी सी बुरी लगती हैं एक्वेरियम में। तो आप चाहें तो उसको जो आपने एक्वेरियम में जो छोटे छोटे से जो आपने पेबल्स उसमें लगाए हुए हैं उनके नीचे आप इसको छुपा सकते हैं और एक्वेरियम में पीछे की साइड आप इसको लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। सिरेटोफाइलम जीनस फ्रेंड्स, ये नेक्स्ट aquarium plant है और उसकी ये जीनस है और इसमें कई सारी इसकी स्पीशीज़ जो हैं वो aquarium plant की तरह इसमें यूज़ की जाती है और इसकी भी कटिंग लगाई जा सकती है। और वैसे ये एक फ्लोटिंग प्लांट है और ये लूजली पानी में ये बिखरा हुआ रहता है। और अगर आप बिगनर्स हैं और आप पहली बार अपना एक्वेरियम बना रहे हैं तो आपके लिए ये प्लांट बहुत ही अच्छा है। एक थोड़ा सा ये हार्डी भी प्लांट है और जो इसका ग्रोइंग नेचर है बहुत ही ज़्यादा फास्ट है। तो एक वीड की तरह जैसे पानी में उगने वाली जो घास होती है बहुत ही जल्दी फास्ट ग्रो करने वाली जो ग्रास होती है, तो उसी तरह से ये भी पानी में बहुत ही जल्दी ये ग्रो कर जाता है। तो इसके फास्टेस्ट ग्रो होने की वजह से आप समझ सकते हैं कि जो आपका टैंक है उसके न्यूट्रिएंट को भी ये बहुत ही फास्ट एब्जॉर्ब कर लेता है। तो अगर आपने अपने एक्वेरियम में और भी प्लांट्स लगाए हैं तो आपको उनको न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करने के लिए सप्लीमेंट्री न्यूट्रिएंट का भी इंतज़ाम आपको करना होगा ताकि उनके जो न्यूट्रिएंट है वो उन्हें मिल सके। इसके अलावा फ्रेंड्स ये अमोनिया भी बहुत ज़्यादा ये एब्जॉर्ब करता है, तो इस वजह से ये एक्वेरियम के लिए बहुत ही अच्छा है। और क्योंकि इसकी फास्टेस्ट ग्रो ग्रोथ हो रही है तो इस वजह से जो डिज़ोल्व ऑक्सीजन है आपके एक्वेरियम की वो बनी हुई रहती है। और साथ ही क्योंकि आप जब इसके आप लीव्स देखते हैं तो आप देखेंगे कि ये बिल्कुल बंच में होती हैं, तो इस वजह से जो छोटी फ्राई होती हैं, वो जो बेबी फिशेज होती हैं, उनको ये शेल्टर प्रोवाइड करती हैं। और अगर आप इसको अपने टैंक में लगाना चाहते हैं तो आप इसको जैसे यहाँ फिगर में दिखाया गया है, आप इसको टैंक के अंदर बिल्कुल आ, इसको जैसे आप रूट वाले प्लांट्स को लगाते हैं ठीक उसी तरह से आप इसको लगा सकते हैं। साथ ही
अगर आप अपनी छोटी फिशेस को शेल्टर प्रोवाइड करने के लिए आप कर रहे हैं तो आप कुछ वैसे भी आप उसमें सबमर्ज भी आप उसको छोड़ सकते हैं। फ्रेंड्स, जीनस लिम्नोफिला ये भी एक बहुत ही अच्छा और पॉपुलर एक्वेरियम प्लांट है। इसे भी बहुत लोग इसको बहुत पसंद करते हैं अपने एक्वेरियम में लगाने के लिए और ट्रॉपिकल एक्वेरियम के लिए बहुत ही सूटेबल प्लांट है। और इसकी खासियत यह है कि इसकी कुछ स्पीशीज़ जो हैं बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हैं एक्वेरियम में लगाने के लिए। और इसकी जैसे यहाँ पे मैंने लिखा है लिम्नोफिला सेंसली फ्लोरा, ये जो प्लांट है इसको बहुत ज़्यादा लोग अपने एक्वेरियम में लगाना पसंद करते हैं। और इसका प्रोपागेशन भी आप कटिंग के थ्रू आप कर सकते हैं और साथ ही अगर आप इसको रूट के थ्रू अपने एक्वेरियम में लगाना चाहें तो आप इस तरह से आप इसको जैसा कि फिगर में दिखाया गया है, आप इसको रूट के माध्यम से भी अपने जो आपका एक्वेरियम है उसके बेस पे आप इसको जमा सकते हैं। और ये बहुत ही जल्दी ग्रो कर जाता है और बहुत ही ज़्यादा फास्टेस्ट ग्रोइंग प्लांट है। और अगर हम लाइट की बात करें तो एक कम लाइट में बहुत अच्छा ये ग्रो करता है और बहुत ही अच्छा ग्रीन रहता है अगर इसको प्रॉपर न्यूट्रिशन मिले और लाइट कम मिले उस स्थिति में। और जैसे दूसरे प्लांट ग्रो करते हैं तो उनको ग्रो करने के लिए जैसे न्यूट्रिशन की ज़रूरत है, सेम उसी तरह से इस प्लांट को भी ज़रूरत होती है। और क्योंकि ये कटिंग प्लांट है तो इसके जो लीव्स हैं और प्लस इसके रूट की हेल्प से भी ये अपना न्यूट्रिशन अपना लेता रहता है। और बहुत ही ज़्यादा सफाई पसंद प्लांट है ये, मतलब कि जहाँ पे होगा तो वहाँ का पानी आपको बहुत ही ज़्यादा स्वच्छ और साफ आपको वहाँ का पानी दिखाई देगा। और एक और ख़ास बात है इस प्लांट की कि ये किसी भी कंडीशन में ये ग्रो कर जाता है और क्योंकि बहुत फास्ट ये ग्रो करता है तो आपको टाइम टू टाइम इसकी कटिंग भी करती रह करते रहनी होती है, जिससे कि आपका जो एक्वेरियम है पूरा एकदम से भर न जाए। चलिए अब कुछ फ्लोटिंग प्लांट्स के बारे में भी जान लें जो हम अपने एक्वेरियम में लगा सकते हैं। तो इसमें सबसे पहली जीनस है लेमना। सो फ्रेंड, जो लेमना जीनस है इसमें भी इसके कई सारी स्पीशीज़ जो हैं वो यूज़ होती हैं एक्वेरियम के लिए और इसे कॉमनली डकवीड कहा जाता है। जैसा कि इसके नाम से ही पता चल रहा है कि वीड यानी कि अगर आप इसको थोड़ा सा लगाएंगे तो ये बहुत ही जल्दी आपके एक्वेरियम की पूरी सरफेस को भर देगा और इसके जो रूट्स हैं वो पानी में नीचे की ओर तैरते रहेंगे और ऊपर सरफेस से कैसा दिखाई देगा वैसे आपको यहाँ फिगर नंबर वन में आपको दिखाया गया है। तो अगर आप इसको अपने एक्वेरियम के लिए प्रेफर करते हैं तो उसमें आपको कोशिश करनी चाहिए कि जो छोटे साइज साइज़ के जो लेमना हैं उनको ना यूज़ करें, क्योंकि उससे एकदम से वो पूरे आपके पानी को भर देगा ऊपर से सरफेस को और वो देखने में भी अच्छा नहीं लगता है और एक तरह से फिर आपको बहुत ही जल्दी जल्दी आपको उसको सफाई करनी पड़ेगी। हालांकि जो दूसरे लेमना स्पीशीज़ हैं उनको भी आपको टाइम टू टाइम आपको उससे कम करना पड़ता है, क्योंकि वो पूरा ऊपर से सरफेस पूरा कवर कर देती है, जिससे कि लाइट अंदर प्रोपागेट नहीं हो पाती है एक्वेरियम के अंदर और जो दूसरे प्लांट हैं उनको लाइट नहीं मिल पाती है। तो इसलिए इसकी जो थोड़ी सी बड़ी स्पीशीज़ होती हैं उनको अगर आप यूज़ करेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा रहता है। और वैसे फिशेस पे भी डिपेंड करता है कि आप किस तरह की फ़िश कल्चर कर रहे हैं, तो उस हिसाब से आप अपने जो सरफेस फ्लोटिंग प्लांट हैं उनको आप ले सकते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा फास्टेस्ट ग्रोइंग प्लांट्स होते हैं ये। नेक्स्ट है रिक्सिया। सो फ्रेंड, रिक्सिया को आप इसे एज ए कारपेट की तरह भी यूज़ कर सकते हैं, यानी कि आप किसी बड़े पत्थर में इसको लगा के नीचे अपने एक्वेरियम के बेस पे आप उसको रख सकते हैं। इसी तरह से कई सारे पत्थरों पे आप इसको लगा के उसको ग्रो कर सकते हैं अपने एक्वेरियम में। और कुछ टाइम बाद ये बहुत ही अच्छा एक कारपेट लाइक अपीयरेंस वहाँ पे देता है और बहुत सुंदर दिखाई देता है। और फिशेस को भी वहाँ से मूव करने में और इसे फूड की तरह लेने में उनको ये पसंद आती है। और साथ ही जैसा मैंने कहा कि आप इनको पत्थरों पे लगा के आप इसको ग्रो कर सकते हैं। और दूसरा, आप जैसे अगर आप चाहें तो लकड़ी पे भी आप इसको चिपका के, मतलब जिस पे भी आप इसे लगाना चाहें तो उस तरह से उसका स्ट्रक्चर लेते हुए ये बहुत सुंदर दिखाई देता है। नेक्स्ट है साल्विनिया। सो फ्रेंड, ये भी जो है एक सरफेस फ्लोटिंग प्लांट है और ये भी बहुत ही फास्टेस्ट ग्रोइंग प्लांट है और दिखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखाई देता है। इसकी भी कई सारी स्पीशीज़ हैं जो कि एक्वेरियम के लिए यूज़ होती हैं और इसमें भी मतलब तीनों ही ये ऐसे प्लांट है, क्योंकि फ्लोटिंग प्लांट है और सरफेस पे रहेंगे तो आपको टाइम टू टाइम इनको अपने जो एक्वेरियम है उसमें से इनको कम करते रहना होता है। अदरवाइज ये बिल्कुल ही ऊपर से पूरा सरफेस को तो कवर करेंगे ही, साथ में लाइट के प्रोपागेशन को भी रोकेंगी एक्वेरियम में और गंदगी भी इनसे बहुत क्योंकि रहती है, क्योंकि ऊपर से जो भी इनकी डिब्रीज गिरेंगी वो नीचे एक्वेरियम के पानी को गंदा करती रहती हैं। तो वैसे कोशिश की जाती है कि जहाँ तक हो कटिंग प्लांट या फिर रूटेड प्लांट का ही यूज़ लोग ज़्यादा करते हैं और इस तरह के कम ही करते हैं। तो ये ये थे aquarium plants जिसमें हमने जाना कि जो aquarium plants हैं उनको हम तीन तरह से अपने एक्वेरियम में लगा सकते हैं। जैसे उनकी वैरायटी में हमने जाना कि उनके रूट्स के फॉर्म में हम लगा सकते हैं, कटिंग के फॉर्म में हम उन्हें लगा सकते हैं और साथ ही उनमें जो फ्लोटिंग प्लांट्स हैं उनको हम किस तरह से लगा सकते हैं, तो इनके बारे में हमने डिटेल में जाना। चलिए अब नेक्स्ट हम जाने कि जो हमारा एक्वेरियम है उसमें इन प्लांट्स की Manuring यानी कि इनको खाद कैसे दिया जाए। सो फ्रेंड, एक्वेरियम में प्लांट्स तो लगा लिए, अब उनकी रख रखाव की भी जिम्मेदारी होती है ना, तो उसके लिए सबसे पहले तो उनको अच्छे से ग्रो करना चाहिए और उसके लिए हमें उनको प्रॉपर उनको फर्टिलाइज़र प्रोवाइड करना होगा और साथ ही पानी में सी ओ टू की मात्रा उनके लिए प्रॉपर बनी होनी चाहिए, जिससे कि जो प्लांट्स हैं वो फोटोसिंथेसिस के थ्रू अपना फूड बना सकें। और इसके साथ ही साथ पानी में क्या होगा, डिजॉल्व ऑक्सीजन वो रिलीज करते रहेंगे। और इन केस अगर पानी में सी ओ टू की कमी है तो उस केस में भी पौधे अच्छा ग्रो नहीं करते हैं, तो उसमें आप उनको
सप्लीमेंट्री आप उनको सी ओ टू मिलीग्राम पर लीटर में आप उनको प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके अलावा उनको अच्छे से ग्रो करने के लिए आपको उनको मैक्रो न्यूट्रिएंट्स यानी कि न्यूट्रिएंट्स आपको देने होंगे और न्यूट्रिएंट्स के ज़रिए ही ये पौधे अपने जैसे रूट्स के थ्रू या अपने लीव्स के थ्रू ये अपने न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब करते रहते हैं और इससे क्या होगा, पौधे बहुत अच्छा ग्रो करते हैं। और इनमें मैक्रो न्यूट्रिएंट्स में जैसे नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, आयरन है और मैग्नीज है, इसके अलावा ट्रेस एलिमेंट्स हैं, उसकी इन्हें ज़रूरत होती है। और अगर आपके एक्वेरियम में इसकी कमी हो जाती है तब भी पौधे अच्छा ग्रो नहीं करते हैं, तो उसके लिए आप सप्लीमेंट्री न्यूट्रिएंट कैप्सूल के फॉर्म में आप पानी में लिक्विड के फॉर्म में आप उसको छोड़ सकते हैं, जिससे कि ये बहुत अच्छा ग्रो करते हैं। और अगर आप कैप्सूल के फॉर्म में इन्हें न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करते हैं तो आपको टाइम टू टाइम उस डोज को मेंटेन करते रहना होता है। लेकिन एक और आपको ये भी ध्यान रखना होता है कि जहाँ आपने अपने जो आप पौधे जिनको आप चाह रहे कि अच्छा ग्रो करें वो तो ग्रो करेंगे, साथ ही जो पौधे आप चाहते हैं कि वो ना ग्रो करें जैसे एल्गी वगैरह, तो वो भी बहुत ज़्यादा ग्रो करने लगती है। तो इसलिए आपको उन एल्गल ब्लूम्स को भी आपको वीकली अपने वाटर टैंक से उनको रिमूव करना होता है। तो इन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए जब आप अपना एक्वेरियम में प्लांट्स लगाते हैं और उनकी जब आप मैन्योरिंग करते हैं। So friend, this is all about the most popular aquarium plants and manuring of aquarium plants. तो मैं आशा करती हूँ कि आपको इन प्लांट्स को पहचानने में थोड़ी आसानी होगी इस लेक्चर के बाद और उनको मेंटेन करने में आसानी होगी अपने एक्वेरियम में, और साथ ही आप उनकी अच्छी रख-रखाव भी कर पाएंगे। Thank you.